अब आज हम सीखेंगे स्लीप का बहुत ही सिंपल और बिल्कुल निव डिजाइन यहां पे देखें फ्रेंट इसलीप को आपको आपको अपने साइज की साबसे कट कर लेना है यहां पे इसलीप की जो लंबाई है बाजू की लंबाई है साड़े ग्यारे इंच लिए है और इ यहां पे पांच इंच इसका रेड़ी मोहरी है और डेड़ इंच साइड में मार्जन लिये हैं यहां पे देखें मेन कपड़ा है इसका तो मेन कपड़े के सीधे साइड आपको अस्तर वाले पाट को पहले मिला के रख लेना है नीचे से आधा इंच कपड़ा हम सिलाई में पकड़ते हुए दबाएंगे देखी इस तरह से अगर आप थोड़ा सा छोटा स्ली पहनते हैं तो इसका लंबाई आप 9 इंच भी रख सकते हैं 10 इंच भी रख सकते हैं आप अपने 24 की इसाब से रख सकते हैं अब इसको उल्टे साइड फोल्ड कर दिये हैं और यहां पर देखिए अस्तर के बिल्कुल कॉर्णर पर सिलाई लगा करके इसको में कपड़े के साथ आपको सेट कर लेना है चारो तरब सिलाई लगाने के बाद से अब देखिए अस्तर के बाद जो भी एक्ष्ट्रा कपड़ा दिख रहा है आपको मेन कपड़े में उसको कट करけ निकाल लेना है क्योंकि मेन कटिंग जो होती है आप आस्तर के उपर ही करते हैं तो इस तरह से आपको स्लिप को रेड़ी कर लेना है अब यहां पर देखेए कट आपको कितने इंच में डालना है उपर से आपको डेड़िंच छोड़ देना है और जो बीच का एरिया बंच रहा है जितना आपका कट बैठे है आप 3 कट दो कट जितना आपको समझ में आए कि इतना कट यहाँ पे बैठ जाएगा उतना पना सकते हैं उप साथ इन्च में हमारा तीन कटे यहां पर बैट रहा है झाला है धेखिए साथ इन्च को आपको तीन भाग में बाट लेना है 쉬स थेफ को फॉल्ड करके यहां पर दो इन्च दो पॉइंत आ रहा है हमारा एक कट का लंबाई अब यहाँ पेपर पेस्टिंग लेंगे और पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड करके उपर से डेड़ेंग छोड़के मार्क कर लेंगे और नीचे के साइड जितना आपका बॉर्डर है वहाँ तक आपको मार्किंग कर लेनी है अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं है तो आप अस्तर के ऊपर भी साइज में कट करके पलट सकते हैं अब देखें यहाँ पेपर पेस्टिंग डबल फॉल्ड में रखें हैं दोनों सिलिप की कटिंग यानि दोनों बाजू का जो डिजाइन है उसको एक ही साथ कट करेंगे तो यहां पे 2 इंच 2 पॉइंट का आफ कर लेंगे तो यहां पे एक इंच एक पॉइंट आएगा तो वहाँ पे सेंटर पे आपको एक पॉइंट बना लेनी है और यहाँ पे देखिए एक इंच पे इसकी चोड़ाई लेनी है इस तरह से देखिए बीच में आपको एक इंच पे चोड़ाई ले लेना है और दोनों साइड इस तरह से मिला ले तो बहुत ही सिंपल होता है इस डिजाइन को कट करना देखिए यहां पे दोनों साइड आपको एकदम बराबर बराबर लेना है अब देखिए इसको पहले कट कर लेते हैं डिजाइन को आप पहले पेपर के उपर कट करें उसके बाद से उसी को रखे आप पेपर पेश्टिं न हो तो इससे भी यहां से हम कट कर लेंगे बीच में आपका पेपर पेस्टिंग ज्वाइंट नहीं रहना चाहिए उसको आपको अलग-अलग कर लेना है आप देखिए अब इसी तरह से तीसरा पीस भी रखके आपको मार्क करना है और उसको कट कर लेना है तो यहां पे सकते हैं आप अपने 24 के इसाब से तो देखिए या पे दोनों बाजू के लिए हमारा डिजाइन कटिंग हो गया है और इसे अस्तर के उपर रखके हम अच्छे से चिपका लिए हैं प्रेस से अब देखिए साइड से इसको फोल्ड करेंगे इस तरह से जो आदा इंच कर लेना है और कि चारों तरह सेक्पड़े को फोल्ड करने के बाद से अब आपको करना क्या है फिटसी स्लीब को लेना है यहां पर देखिए पार्ट डेडी हो गया है स्लीब को लेंगे उपर के साइड एक चोटा पर लिट से कट लगा देंगे और आपको मार्किंग करनी है इस तरह से आपको मार्क कर Rank करना complaint कर लेना है और वही center की मार्किंग है उसको मिलाते हुए design का जो को ना है बिलकुल center में आना चाहिए यहां पर पीण में to do बिल्कुल सेंटर में कच्ची सिलाई लगा लें ताकि इधर उधर न खिसके जब आप डिजाइन के उपर सिलाई लगाएं तो देखिए जिस तरह से हमारी पेपर पेस्टिंग की कटिंग हुई है बिल्कुल उसी तरह से आपको शिलाई लगा लेनी हैं आप देख सकते हैं किस तरह से हम लगा रहे हैं. तो देखें चारो तरप आपको सिलाई लगा लेना है. बीच में छोटा सा कट लगाएंगे. वहीं से बिल्कुल सीधे में आपको कट कर लेना है. देखान रहे कि आपकी जो सिलाई है कोने पर की वो नहीं कटनी चाहिए. एक चाप कपड़े को छोड़ते हुए बाकी कपड़े को आपको अंदर से कट करके निकाल लेना है. तो यहाँ पर देखें फ्रेंस अंदर का जो भी कपड़ा है उसको हम कट कर लिए हैं. और पूरे कोने पर आपको बिल्कुल फिनीजिंग से कट लगाना है. ध्यान रहे कि आपकी शिलाई नहीं कटनी चाहिए. अभी यहाँ पर देखें दोनों साइड से नौकुन से प्रेस करते हुए इसको पलट के सीधा करेंगे. देखें इस तरह से. दोनों साइड से आपको कोने को अच्छे से पलट लेना है. यहाँ पर देखें इसे भी अंदर की साइड कर लेंगे. पलटने के बाद से अब आपको एक नुकिला चीज लेना है. किसी भी नुकिले चीज से आप कोने को बाहर कर सकते हैं. यहाँ पे देखिए मैं कोने को बाहर कर रही हूँ और देखिए इसके उपर प्रेस लगा लेंगे अगर आपके पास प्रेस नहीं है तो आप पूरे डिजाइन के उपर सीलाई लगा कर किसे सेट कर सकते हैं अब यहाँ पे देखिए एक इंच दो पॉइंट लंबाई चोणाई में चार कोर कपड़ा लेंगे कंट्रास्ट कलर में और इस कपड़े के पूरे कोने को बीच में फोल करना है और यहाँ पे ब्लाउज के बटन को आपको बीच में रखना है यहाँ पे देखिए बीच में बटन रखेंगे और चारो तरब से आपको सुई धागे के मदल से कपड़े को बीच में खींचना है अगर आप बड़े साइज का बटन बनाना चाहते हैं तो बड़ा बटन इसमें उच करेंगे तो बटन बड़ा हो जाएगा उसके हिसाब से आपको कपड़े की लंबाई च्वड़ाई को थोड़े से बढ़ा लेनी है तो यहाँ पर देखिए फ्रेंस एक बटन हमारा लगबग रेडी हो गया है देखिए चारों तरब से कपड़े को खींचते वे बिल्कुल बीच में करेंगे तो गोलाई का से फाज आएगा अभी यहाँ पर आपको दोनों कॉर्णर को पहले आपस में अच्छे से ज्वाइंट कर लेना है देखिए इस तरह से और कॉर्णर को ज्वाइंट करने के बाद से बीच में आपका बटन आ जाएगा सीधे साइड से आपको प्रॉब्लम लगेगा आपको इसे उल्टे साइड से कर लें और उल्टे साइड से न दोनों साइड का जो कोना है उसे बटन के बीच में रखके सुई धागे से से शेट कर लें बहुत इजली सेट हो जाएगा तो देखें आपको तीन चार बार रिपीट करके इसको टक कर लेना कियोंकि पहनने के बाद से यहाँ पर हलका सा खिशाव आता है और आप अच्छे से नहीं टक करेंगे तो वहाँ से निकल सकता है आपका बटन जिस तरह से इस बटन को हम सेट किये न उसी तरह से आपको दूसरा बटन बनाके दूसरे कोने पर सेट कर लेना है और यहाँ से धागे को कट करेंगे आप देख सकते हैं बहुती फिंसी हमारा बटन लग रहा है इसमें इस डिजाइन में और अब आपको देखे यहां पे चार कोर कपड़ा लेना है पोटली बनाने के लिए धाइंच लंबाई चुमड़ाई में यहां पे देखी रूई है उसी के मदद से हम पोटली बनाएंगे यहां पे गोलाई देंगे इसमें और कपड़े के उल्टे साइड बिलकूल बीच मे आपको रखना है इसे और चारो तरब से उंगली से दबाते हुए अच्छे से गोलाई दे देना है ध्यान रहे कभी भी पोटली बनाने के लिए आपको थोड़ा सा शौप्ट कपड़ा लेना है ज्यादा हाड कपड़ा नहीं लेना है नहीं तो फिर पोटली की जो सेफ है अच्छी नहीं आएगी एक पोटली हमारा बनके रेडी हो गया पहुती सिंपल प्रोसेस के साथ आप देख सकते हैं दूसरा भी आपको उसी तरह से त्यार कर लेना है देखिए आपे कोटन लेंगे और उसमें गोलाई देंगे बिल्कुल बीचो बीच में आपको रखना है और चारों तरब से कपड़े को कीचते हूँ गोलाई देना है यहां पे द्यान रएस धागा आपको पोटन लेंगे आप आप करेंगे और कें ख आ Christmas का भी बना सकते हैं मैं यहां पे ready meant dory उज़ कर रहे हूं कभी भी आपको dory contrast color में लेना है जिस color का पोटली है उस color का नहीं लेना है तो यहां पे देखे पहले dory को आप स्टीज कर लें पहले बार first time और dory को टक करने के बाद से बिल्कुल उसको चिपकाते वे पोटली रखना है और पोटली के बाहर के side से घुमाते हुए आपको यहां पे dory को टक कर लेना है तो देखे friends dory को आपको cut मैं में चुछ करते हुए पोटली को set कर लेना है तो same idea से आपको पूरे पोटली को इसी तरह से बाजू के मौरी पर सेट कर लेना है तो यहां पर देखिए अब लाश्ट वैक्ट अम इसने रेडीं कर लिए हैं सो भी इंपस्ट कट लिए बिस्ट की जो गैपिंग है उपको एक दम बराबर से होड़कर कर लेना है बीच में आपको बस एक अब की शाप मार्जन को आपको अच्छे से दबाते हुए आधा इंज के दोरी पर एक और शिलाई लगा लेना है ताकि पहनने के बास बाहर के साइड निकलना है यहां पर देखे फ्रेंड शिलाई लगाने के बास से उल्टा करके जो शिलाई के बाद इसका margin बच रहा है नो उसको आपको कट कर लेना नहीं तो फिर अंदर के side finishing नहीं दीखेगा पूरे को आपको सिलाई को बिल्कुल चिपकाते हुए यहां से एक्ष्टे कपड़े को आपको कट कर लेना है तो एक्ष्टे कपड़े को कट करने के बाद से आप देख सकते हैं finishing और तुर्पाई कर लेना है इसके उपर जो हम अंदर के side पट्टी फोल्ड किये हैं दूसरा बाजू भी इसी तरह से त्यार कर लेंगे और दोनों बाजू का लुक आप देख सकते हैं बहुती fancy और आसान डिजाइन है तो फ्रेंस मैं में मीद करती हूं समझाने का तरीका पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगी तो लाइक शेर सब्सकाइब करना ना भूलें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज एर चैनल को सब्सकाइब करके वेल बटन को ओन कर दें इसके back part का भी वीडियो देखना साहते हैं तो end screen पर वीडियो का link मैं दे दूंगी end screen पर जो वीडियो आएगा back part का वीडियो है और पीछे का जो डिजाइन है बहुत ही simple और आसान तरीका से मैंने बनाया है आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर next video में